कांग्रेस संसदीय दल के लिए 26 पदाधिकारियों की नियुक्ति की गई है, जिसमें संसद के दोनों सदनों के कांग्रेस सदस्य शामिल हैं। पार्टी के संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल की ओर से जारी बयान के मुताबिक कांग्रेस अध्यक्षा सोनिया गांधी ने कांग्रेस संसदीय दल के इन पदाधिकारियों की नियुक्ति की है। संतोख सिंह चौधरी, एम के राघवन और अमी याग्निक को सीपीपी का सचिव नियुक्त किया गया है। इसके अलावा डी के सुरेश को कोषाध्यक्ष की ज़िम्मेदारी दी गई है। इसके साथ ही 22 सांसदों को सीपीपी की कार्यकारी समिति का सदस्य बनाया गया है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने प्रतिभा सिंह को भी पार्टी की संसदीय कार्यकारी समिति का सदस्य नियुक्त किया है। कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव केसी वेणुगोपाल की ओर से इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी गई है। प्रतिभा सिंह की इस नियुक्ति से उनका राजनीतिक कद तो बढ़ा ही है, साथ ही होलीलॉज एक बार फिर से सुर्खियों में आ गया है। पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय वीरभद्र सिंह जब तक राजनीति में सक्रिय थे, तब तक पार्टी होलीलॉज से ही चलती थी। कांग्रेस संसदीय कार्य समिति में कुल 26 पदाधिकारियों की नियुक्ति की गई है। इसमें सचिव तीन, एक कोषाध्यक्ष और 22 कार्यकारी सदस्य नियुक्त किए गए हैं। प्रतिभा सिंह उन्नीस सौ अठानवे में सक्रिय राजनीति में आई थी। प्रतिभा सिंह ने पहला चुनाव इसी संसदीय क्षेत्र से लड़ा था, जब भाजपा के महेश्वर सिंह ने उन्हें करीब सवा लाख मतों से पराजित किया था। महेश्वर सिंह उनके समधी है। उन्नीस सौ अठानवे में केंद्र में अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार बनी थी। सरकार तेरह माह ही चल पाई थी। उन्नीस सौ निन्यानवे में लोकसभा का दोबारा चुनाव हुआ था। प्रतिभा सिंह ने ये चुनाव नहीं लड़ा था। 2004 के आम लोकसभा चुनाव में उन्होंने दूसरी बार अपनी किस्मत आजमाई थी। समधी महेश्वर सिंह से उन्नीस सौ अट्ठानवे की हार का बदला लेकर वे पहली बार लोकसभा सदस्य निर्वाचित हुई थी। 2009 का लोकसभा चुनाव वीरभद्र सिंह ने लड़ा था। 2012 में प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने के बाद वीरभद्र सिंह ने लोकसभा से त्याग पत्र दे दिया था। 2013 में उपचुनाव हुआ तो प्रतिभा तीसरी बार मैदान में उतरी। वर्तमान मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को करीब एक दशमलव तीन नौ लाख मतों से शिकस्त देकर प्रतिभा सिंह दूसरी बार संसद सदस्य निर्वाचित हुई थी। इसके साल भर बाद 2014 में लोकसभा चुनाव हुआ था। मोदी लहर में भाजपा के राम स्वरूप शर्मा ने उन्हें उनतालीस हजार से अधिक मतों से पराजित किया था। प्रदेश में उस समय कांग्रेस की सरकार थी। प्रतिभा सिंह की हार से सब दंग रह गए थे। करीब सात साल बाद प्रतिभा सिंह ने भाजपा को फिर करारी शिकस्त दी है। पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय वीरभद्र सिंह की पत्नी प्रतिभा सिंह तीसरी बार मंडी संसदीय सीट से सांसद निर्वाचित हुई हैं।